गेम में अगर आप लॉस में हो, तेईस दिसंबर के दिन आप अपने सारे लॉसेज को एक ही दिन में रिकवर कर सकते हो, क्योंकि Big Bash League मैन जो हमारी एक प्रीमियम सीरीज है उसके दो मैचेज होने वाले हैं। अगर ये दो मैचेज आपने टारगेट किए तो आप अपने पूरे फैंटेसी करियर का लॉस एक दिन में रिकवर कर लोगे। हमारे जितने भी मेंबर्स हैं वो एक एक मैच में लाखों करोड़ों में कन्वर्ट करते हैं। आपने अभी तक हमारी विनिंग नहीं देखी है तो आप बहुत पीछे हो फैंटेसी में। सुपर स्मैश मैन और वीमेन जो हमारी प्रीमियम सीरीज है उसका भी आज एक पहला जैकपॉट मैच था, उसमें भी हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। मैं आपको दिखाता हूँ पहले विनिंग। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको हमारा Telegram चैनल दिखाई दे रहा है, जहाँ पे अगर मैं विनिंग की बात करूँ तो हमने सुपर स्मैश मैन के पहले जैकपॉट मैच में 44,000 का इन्वेस्टमेंट किया, लिमिट में हमने इन्वेस्टमेंट किया, एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ की विनिंग की, लगभग 75,000 का प्रॉफिट हुआ। कुछ लीग, दो लीग हमने ज्वाइन की थी, एक उन्नीस हज़ार वाली और एक हमने ज्वाइन की थी पच्चीस हज़ार वाली, दोनों का स्क्रीनशॉट आपको दिख रहा है। यहाँ पे इस तरीके से हमने विनिंग की। ये हमारी टीम थी, सेंचनर हमारे कैप्टन थे, वाइस कैप्टन हमारे टीम सेफर्ट थे, प्लस एजाज पटेल को किसी भी अपोनेंट ने हमारे नहीं लिया था, इन्होंने तीन विकेट लिया, आसानी से हमने क्लीन स्वीप किया। केवल इतना ही नहीं, इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के मैच में भी हमने आपको पहले से बोला था कि हम लोग अल्ट्रा क्लीन स्वीप करने वाले हैं, और यहाँ देखो हमने क्या किया। ये हमारी टीम का कॉम्बिनेशन था, कैप्टन हमने बनाया था संजू सैमसन को, क्यों हमने बनाया था ये हमने वीडियो में भी डिस्कस किया है। वाइस कैप्टन के एल राहुल को हमने बनाया था। इसके अलावा यहाँ पे जॉर्जी को एक बार फिर से हमने अपनी टीम में लिया था, सेकंड ओडीआई में हमने नहीं लिया था, लेकिन ये अच्छी फॉर्म में थे, इनके बारे में भी मैंने वीडियो में डिस्कस किया था। बैटिंग पिच है तो बैट्समैन आपको लेने हैं, अर्शदीप सिंह को लेना ही था, मैंने बताया था। हैंड्रिक्स और बर्गर मेन इनके बॉलर हैं, लेकर के चलना है। आवेश खान का मैंने ऑप्शन दिया था कि आप इनको ले सकते हो, फर्स्ट ओडीआई में चार विकेट लेकर के आ रहे हैं, इसलिए मैंने इनको लिया। प्लस यहाँ पे राइट हैंडर ज़्यादा थे साउथ अफ्रीका के पास, तो हमने यहाँ पे अक्षर पटेल को लिया था। तो यहाँ पे हमने 25 कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, 25 के 25 कॉन्टेस्ट हमने यहाँ पे क्लीन स्वीप किए। एक लीग जो जिसमें कि जो आपको ओपोनेंट दिख रहे हैं मैक्सिमम लीग्स में हमारे यही ओपोनेंट थे। इसके अलावा और भी मैचेस की लाखों करोड़ों की विनिंग देखनी है, मेंबर्स की विनिंग देखनी है, Telegram चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे लाइव विनिंग प्रूफ के माध्यम से आपको हम शेयर करते रहते हैं। अब बात करते हैं इस मैच की। ये मैच होने वाला है एल्बरी के ग्राउंड पे, जहाँ पर कि इंटरनेशनल तो कोई भी मैच नहीं हुआ है। यहाँ पे डोमेस्टिक मैचेज हुए हैं, वो भी विमेंस के। एक मैन का मैच हुआ है सिडनी थंडर होबार्ट के बीच में। यहाँ पे 228 बना था, होबार्ट की टीम एक सौ छियासठ पे ऑल आउट हो गई थी। पेसर्स को यहाँ पे तेरह विकेट मिले थे, स्पिनर्स को दो विकेट मिले थे। लेकिन यहाँ पे रिस्ट स्पिनर्स को विकेट्स मिल सकते हैं, लेकिन मदद करेगी यहाँ की पिच पेसर्स को ही। इसके अलावा जो विमेंस के मैच हुए हैं इससे आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, क्योंकि विमेंस के मैच में हर पिच पे स्पिनर्स को विकेट मिलते हैं। तो यहाँ पे जनरली पेसर्स को मदद मिलती है और बैटिंग फ्रेंडली पिच होती है। इसके अलावा एक इंटरनेशनल मैच यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, पहले हुआ है, वो भी ओडीआई का हुआ है, टी ट्वेंटी नहीं हुआ है। जिम्बाब्वे ने एक सौ चौंतीस बनाया, इंग्लैंड भी नहीं चेस कर पाए इतने कम टारगेट को। तो इस तरीके का मैच हुआ, पेसर्स ने ज़्यादा विकेट लिए, स्पिनर्स को भी पाँच विकेट मिले। अब आगे ये कहानी करते हैं। अब यहाँ पे दोनों ही टीम की बात करो तो बहुत ख़राब खेल रही है। सिडनी थंडर ने भी दो मैच खेल के दोनों हारे हैं, मेलबोर्न स्टार्स ने भी दोनों खेल करके दोनों हारे हैं। अब दोनों के लिए मस्ट विन मैच रहेगा।
दोनों टीम का स्क्वाड देख लेते हैं, तो आप भी इनकी वेबसाइट पे आकर के करंट स्क्वाड देख सकते हो। मेलबोर्न स्टार्स की अलग वेबसाइट है। तो यहाँ पे ग्लैन मैक्सवेल की वापसी हुई है जो कि कैप्टनसी करेंगे। जो बर्न्स है, कार्टराइट है, काउच है, डॉसन है, सैम हार्पर है, कैलावे, निक लार्किन, मैरलो है, उसामा मीर है, जॉय पेरिस है, हैरिस रऊफ है, कोरी है, हैं। इसके अलावा टॉम रॉजर्स है, स्टैकटी है, मार्कस स्टोइनिस है, ब्यू वेबस्टर है। सिडनी थंडर ने भी अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया है जिसमें कि तनवीर सांगा की वापसी हुई है। कैमरून बैंक्रॉफ्ट है, ओली डेविस है, गाइक्स हैं, Chris Green, Alex Hales, Hatcher, Zaman Khan, Nathan McAndrew, Alex Ross, William है, डैनियल सैम्स है, गुरिंदर संधू है और जैसन सांगा है। रेक्टिफाई कर रहा हूँ मैं, जैसन सांगा की वापसी हुई है, दोनों ही सांगा, तनवीर सांगा तो पहले से ही खेल रहे थे। जैसन सांगा शानदार बैट्समैन है, पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं। प्लेयर के स्टैट्स को यहाँ पे देख लेते हैं। एलेक्स हेल्स इस वेन्यू पे एक मैच खेला है, सेवेंटी सेवन बनाया है। निक लार्किन का अच्छा रिकॉर्ड है सिडनी थंडर के अगेंस्ट में, दस मैच में तीन सौ छब्बीस रन है। हरीश रऊफ ने तीन मैच में नौ विकेट लिया है सिडनी के अगेंस्ट में। मैक्सवेल की वापसी हो रही है, चार मैच में दो सौ तीन रन है, रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ी है और एक विकेट है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ प्लेयर्स बैटल भी है, इंपॉर्टेंट है। सैम हार्पर को गुरिंदर संधू ने चौदह बॉल में तीन बार आउट किया है, स्क्वाड का हिस्सा है। प्लेयर्स बैटल ये मैंने आपको सबसे इंपॉर्टेंट वाला बता दिया ऊपर मेंशन करके। क्रिस ग्रीन ने स्टोइनिस को पच्चीस बॉल में दो बार आउट किया है, सांगा ने चौदह बॉल में दो बार हिल्टन कार्टराइट को आउट किया है। इसके अलावा यहाँ पे स्टैकटी ने एलेक्स हेल्स को दो बार आउट किया है और हरीश रऊफ ने दो बार तीस बॉल में आउट किया है। इसके अलावा काउच ने दो बार आउट किया है पाँच बॉल में, डैनियल सैम्स को हरीश रऊफ ने दो बार आउट किया है चौदह बॉल में। इसके अलावा देख लेते हैं हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो मेलबोर्न स्टार्स ने जो लास्ट मैच खेला था सिडनी थंडर के साथ एक सौ उन्नीस बनाया था, सिडनी थंडर ने चेस कर लिया था। हिल्टन कार्टराइट, रॉजर्स वगैरह ने अच्छा किया। यहाँ से डैनियल सैम्स, गाइक्स, क्रिस ग्रीन एक सौ बाईस बना, एक सौ तेईस बना के चेस कर लिया। दोनों ही लो स्कोरिंग गेम हुए थे, लेकिन आप देख सकते हो दोनों में एक खास बात थी, इतने लो स्कोर को चेस करने में यहाँ इनका सात विकेट गिर गया, यहाँ इनका नौ विकेट गिर गया। इनफैक्ट इन्होंने लास्ट बॉल पे यानी चेस किया है, बीस ओवर पूरा खेला था। तो दोनों की बॉलिंग भी तगड़ी है, वैसे पहले के सीजन का है। निक लार्किन है, नाथन कल्टर नाइल ने अच्छा किया, वेबस्टर है, डैनियल सैम्स वगैरह हैं, सांगा हैं, गुरिंदर संधू हैं। आगे चलते हैं, गुरिंदर संधू अच्छा करते हैं हेड टू हेड में। इसके बाद देखते हैं सिडनी थंडर का हुआ था, मेलबोर्न स्टार्स ने चेस कर लिया, एलेक्स रॉस ने अच्छा किया, तनवीर सांगा ने अच्छा किया, स्टोइनिस है, कार्टराइट है, काउच है, एक सौ पैंसठ बना, चेस नहीं हो पाया। लार्किन है, कार्टराइट है, नाथन कल्टर नाइल है, गाइक्स ने अच्छा किया, गाइक्स लेकिन इस साल बिल्कुल खराब फॉर्म में चल रहे हैं। तनवीर सांगा ने अच्छा किया। आगे चलते हैं जल्दी से। यहाँ आप देखोगे टॉम रॉजर्स ने बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस किया है कई बार, तो आप इनको as a defensive pick try कर सकते हो। सैम हार्पर लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। जो बर्न्स ठीक ठाक प्लेयर हैं, कर सकते हैं, बट बड़ी इनिंग इनकी कहीं भी नहीं है। ग्लैन मैक्सवेल यहाँ पे पहले ऐसे प्लेयर है जो मस्ट पिक है और कैप्टन की चॉइस है, लेके चलना है, कैप्टन बना देना। स्टोइनिस लगातार फ्लॉप जा रहे हैं और लास्ट मैच में चूँकि मैक्सवेल नहीं खेले थे तो इन्होंने बॉलिंग कराई थी, बट बॉलिंग कम करा रहे हैं, तो इनको आप ले करके तो ज़रूर चलना, इंपॉर्टेंट रहेंगे। हिल्टन कार्टराइट पहले इनिंग में अगर बैटिंग आ रही है इंपॉर्टेंट रहेंगे। लियाम डॉसन इंपॉर्टेंट है, तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगे, बैटिंग अच्छी कर रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे उसामा मीर। उसामा मीर की बात की जाए तो कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं, सेकंड बॉलिंग में ये ज़्यादा अच्छा करते हैं, तो उसमें आप ट्राई कर सकते हो। स्टैकटी मस्ट पिक है। पेरिस कुछ खास नहीं कर पा रहे। हरीश रऊफ अभी तक तो फ्लॉप रहे हैं, लास्ट मैच में फ्लॉप थे, हमने इनको नहीं लिया था। आप लास्ट मैच की विनिंग जाके देखना, ज़्यादातर लोगों के पास ये थे।
तो ये आपके लिए वैसे इंपॉर्टेंट रहेंगे ज़्यादातर। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। वेबस्टर खेल सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं, एंड काउच वगैरह भी खेल सकते हैं। आगे चलते हैं। कैमरून बैंक्रॉफ्ट बहुत अच्छी फॉर्म में सेवेंटी फोर बना के आ रहे हैं। एलेक्स हेल्स लगातार फ्लॉप जा रहे हैं, यहाँ पे अच्छा खेला था, लगातार फ्लॉप है, अच्छा खेल सकते हैं। जैसे जेम्स विंस इंग्लैंड के फ्लॉप जा रहे हैं, आज जो मैच था सिडनी सिक्सर में खेलते हैं, यहाँ पे एलेक्स हेल्स फ्लॉप जा रहे हैं, इंग्लैंड के ज़्यादातर प्लेयर फ्लॉप जा रहे हैं, तो वैसे ही अच्छा कर सकते हैं, as a differential pick try कर सकते हो। जैसन सांगा की वापसी हुई है, जब भी खेलते हैं अच्छा खेलते हैं, बट रिसेंट फॉर्म अभी इंजरी से उभर करके आ रहे हैं, तो फिलहाल हम पहले मैच में ट्राई नहीं करेंगे। यहाँ से बैंक्रॉफ्ट इंपॉर्टेंट है, गाइक्स हेड टू हेड में इनका नाम आया था बट अच्छी फॉर्म में नहीं है, देख सकते हो। डेविस इंपॉर्टेंट है, लगातार अच्छा कर रहे हैं। एलेक्स रॉस ने लास्ट मैच में अच्छा किया था बट इनको हम नहीं लेते हैं ज़्यादातर मैचेज में, काफ़ी नीचे बैटिंग आती है, कई बार इनकी बैटिंग आ भी नहीं पाती है। डैनियल सैम्स को प्रमोट कर दिया जाता है अगर टॉप ऑर्डर परफॉर्म करेगा। ये भी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है, आपके लिए मस्ट पिक है। उसके बाद नाथन मैकेंड्रू है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे, अभी तक विकेट लेस गए हैं इस सीजन, बट बहुत शानदार बॉलर है, इंपॉर्टेंट है। क्रिस ग्रीन को हमने इस मैच में अपनी टीम में लिया था, अच्छा परफॉर्मेंस किया था, यहाँ हमने नहीं लिया था न्यूज के बेसिस पे, इसीलिए हमारे मेंबर्स कंटिन्यू विन करते हैं। आप भी अगर हमारी तरफ विन करना चाहते हो, एक नंबर नोट करके रखना है, nine one four zero two double three four seven four, ये हमारा Whatsapp नंबर है। इसके बाद यहाँ पे जमान खान है, पहले बॉलिंग करते हुए ये ज़्यादा अच्छा करते हैं, उस समय ले सकते हो। तनवीर सांगा दोनों बॉलिंग में इंपॉर्टेंट है, ये विकेट टेकिंग बॉलर है, लेना चाहिए इनको। हैचर इस मैच में नहीं खेलेंगे, हाई चांस है। मैक्सवेल की वापसी हुई है। गुरिंदर संधू खेल सकते हैं, हेड टू हेड में कई जगह नाम आया, किसकी जगह पे खेलेंगे? आ, या तो ये नाथन मैकेंड्रू को रिप्लेस कर सकते हैं क्योंकि ये लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, मेन इनका काम बॉलिंग करना है, बैटिंग करना नहीं है, तो बॉलिंग से इनको विकेट लेना पड़ेगा। बात करते हैं Dream11 team की, यहाँ से कैमरून बैंक्रॉफ्ट एकमात्र अच्छी चॉइस है, लेकिन इन दोनों के अभी पारी ड्यू है, किसी न किसी मैच में ये बड़ी इनिंग खेलते हैं, तो हमको अगर न्यूज़ मिलेगी तो हम इनको अपनी टीम में लेंगे फिलहाल के लिए। As per prediction current form लेना नहीं बनता है। ओलिवर डेविस और रोजर्स मैंने यहाँ पे लिया, आप रोजर्स की जगह पे यहाँ पे एलेक्स हेल्स को भी ले सकते हो। एलेक्स हेल्स है, कार्टराइट है, कार्टराइट पहले बैटिंग में लेना है, देखते हैं किसको लेना है। यहाँ लिखा हुआ है अनअवेलेबल, लेकिन ग्लैन मैक्सवेल अवेलेबल है, तो ये खेलने चाहिए, अभी तक तो यही हमको पता है, तो यहाँ पे गलत लिखा हुआ है अभी फ़िलहाल के लिए। Stoinis, Daniel Sams, Chris Green और लियाम डॉसन, यहाँ पे सीधे सीधे मैक्सवेल को आपको ले लेना है। और अगर कोई और न्यूज होगी कि क्यों अवेलेबल है, अभी तक तो हमको ऐसी कोई जानकारी है नहीं। हरीश राउत, तनवीर सांगा और इसके अलावा यहाँ पे जमान खान, ये मस्ट पिक है। इसके अलावा यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में हेल्स के साथ जा रहा हूँ और यहाँ पे रॉजर्स के साथ जा रहा हूँ, दोनों ही ओपनिंग करते हैं अपनी अपनी टीम की तरफ से, इंपॉर्टेंट है। कार्टराइट को मैं ले लूँगा अगर इनकी बैटिंग पहले आएगी। इसके अलावा बॉलिंग में नाथन मैकेंड्रू का एक अच्छा ऑप्शन है और यहाँ पे अगर गुरिंदर संधू खेलते हैं तो इनको ले लेना अपनी टीम में, बहुत शानदार बॉलर है, पिछला सीजन बहुत ही तगड़ा गया था। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, मैक्सवेल अगर खेलते हैं, खेलना भी चाहिए, उनको डायरेक्ट अपनी टीम में लेके कैप्टन बना देना। एंड जहाँ तक वाइस कैप्टन का सवाल है, बहुत सारे ऑप्शन है। डैनियल सैम्स भी कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस है, बहुत सारे लोग इनको भी बनाएंगे कैप्टन, क्योंकि बॉलिंग का इनका कंफर्म रहता है चार ओवर, प्लस बैटिंग से प्रमोट होते हैं, अच्छी बैटिंग भी करते हैं। मैक्सवेल का बॉलिंग का कई बार कंफर्म नहीं रहता है, फिलहाल तो करा रहे हैं, बॉलिंग कराएंगे, खेलेंगे तो। इसके अलावा वाइस कैप्टन के तौर पे आप बना सकते हो तनवीर सांगा को, पहले बॉलिंग में जमान खान को, एंड इसके अलावा आप यहाँ पे स्टोइनिस को भी बना सकते हो वाइस कैप्टन। और मैक्सवेल खेलेंगे ही खेलेंगे तो मैक्सवेल और डैनियल सैम्स को बनाओ, ज़्यादा बेटर है। बात करते हैं पेड मेंबरशिप की, हमारा एकमात्र Whatsapp नंबर है nine one four zero two double three four seven four. Telegram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो at the rate Saga flashback हमको टाइप करके।
ये समय पेड मेंबरशिप लेने का सबसे बेस्ट टाइम है। इस समय जो मैचेज आपको देखने को मिलेंगे, मार्केट में कोई विन नहीं कर रहा है तो कोई तो विन करेगा, तो Saga Flashback हमारे मेंबर से विन करेंगे। इस समय जो न्यूज़ सोर्सेज है बिल्कुल ट्रस्टेड है, लगातार विन कर रहे हैं हम लोग और बहुत बड़ी विनिंग कर रहे हैं। अभी तो बहुत सारे मैचेज बाकी हैं, Big Bash League अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे तो अगर एक दो मैच भी अगर आपको Saga Flashback का मिल जाता है, सारे लॉसेज आप रिकवर कर सकते हो। इसके अलावा सुपर स्मैश मैन बहुत बड़ी सीरीज, बहुत प्रॉफिटेबल सीरीज, उसमें वेमेन भी है, मैन और वेमेन दो मैच दो सीरीज है, तो उसमें भी आप बहुत बड़ी विनिंग करने वाले हो। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।